दोस्तों, हम चाहें शरदकालीन गन्ने की बुवाई करें या बसंतकालीन गन्ने की बुवाई करें या किसी भी समय गन्ने की बुवाई करें, और हमारा गन्ना उगकर इतने तैयार नहीं होता है, इतने उसमें बड़े-बड़े खरपतवार हो जाते हैं, अर्थात उसमें विभिन्न तरह की घासें हो जाती हैं और हमारा खेत ढक जाता है और गन्ना उस समय तक उगकर नहीं आता है, जिससे बहुत बड़ी समस्या हो जाती है। और दोस्तों, आज हम आपको एक ऐसी दवाई बताएंगे, उसका तरीका बताएंगे कि यदि आपने उसे सही तरीके से इस्तेमाल कर लिया तो आपके गन्ने के खेत में खरपतवार उगेंगे ही नहीं। हाँ दोस्तों, इससे बहुत बड़ा फ़ायदा है, क्योंकि हम जब खरपतवार उगाते हैं तो उन्हें विभिन्न प्रकार के खरपतवार नाशकों से नष्ट करते हैं, तो उस समय तक हमें काफ़ी नुकसान हो गया होता है। विभिन्न प्रकार के जो खरपतवार होते हैं वो बहुत सा खाद पानी हमारे जो पौधे का है वो ले लिए होते हैं और उसका जो फ़ायदा है वो खरपतवार उगा लेते हैं, जिससे हमारा गन्ना पीला पड़ने लगता है और जो उगकर आता है गन्ने तो वो पतले निकलते हैं और पीले निकलते हैं। यदि आपने इस दवाई का इस्तेमाल कर लिया तो आपके खेत में ये खरपतवार उगेंगे ही नहीं। तो दोस्तों, शुरू करने से पहले आपसे अनुरोध करेंगे, यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को कर लें सब्सक्राइब और बेल आइकन के बटन को ऑल पर सेलेक्ट कर लें। दोस्तों, जब आप अपने गन्ने की बुवाई कर लेते हैं तो उसमें 24 घंटे के अंदर इस दवाई का इस्तेमाल करना है। इसके लिए आपको 1 लीटर दवाई लेकर और 200 लीटर पानी में घोलकर आपको इसका स्प्रे करना है और स्प्रे इकसार करना है, कहीं पर ज़्यादा नहीं हो, कहीं पर कहीं नहीं हो और कहीं पर दोबारा स्प्रे नहीं होना चाहिए और पूरे खेत में इकसार स्प्रे होना चाहिए। यदि आपने ऐसा कर लिया तो ये खरपतवार उगेंगे नहीं और जितना हमने खाद या कोई भी पोषक तत्व अपने गन्ने में दिया है तो उससे हमें पूरा फ़ायदा मिलेगा और वो पूरा जो उसके पोषक तत्व हैं वो हमारे गन्ने के पौधे ग्रहण करेंगे और खरपतवार उगेंगे ही नहीं। और दोस्तों, सबसे बड़ा फ़ायदा इस वीडियो से आपको ये मिलने वाला है कि आज जो हम आपको दवाई बताएंगे ये दवाई ऐसी होगी, यदि आपने इसका इस्तेमाल कर लिया और आपके खेत में कोई सहफसली है, जैसे सरसों है या मटर है, और इसमें आपने दवाई का इस्तेमाल कर लिया तब भी आपको इसका पूरा फ़ायदा मिलेगा और इन फसलों को भी कोई नुकसान नहीं होगा। तो दोस्तों, अब दवाई का आपको नाम बता देते हैं। तो दोस्तों, इस दवाई का नाम है पेंडीमेथिलिन 30% EC।
इसकी जो आपको मात्रा लेनी है वो लेनी है एक लीटर प्रति एकड़ के हिसाब से और 200 लीटर पानी में घोलकर आपको स्प्रे करना है। और दोस्तों, इस बात का ध्यान रखें कि हम किसी भी हालत में पानी की जो मात्रा है हमको कम नहीं लेनी है, क्योंकि दोस्तों जब हम गन्ने की बुवाई करते हैं तो पूरी नमी नहीं होती है और उस समय हम पलेवा करके बुवाई करते हैं, उन्हीं खेतों में हमको इसका इस्तेमाल करना चाहिए। सूखे खेत में इसका इस्तेमाल नहीं करना चाहिए, क्योंकि सूखे खेत में ये दवाई काम नहीं करेगी। और दोस्तों, इसका जो इस्तेमाल है वो 24 घंटे के अंदर कर लेना चाहिए। यदि आप बाद में इस्तेमाल करते हैं तो आपको जो इस्तेमाल करने के बाद इसका पूरा फ़ायदा नहीं मिलेगा, क्योंकि दोस्तों 24 घंटे के बाद जो खरपतवार होते हैं उनका अंकुरण शुरू हो जाता है और जब एक बार अंकुरण शुरू हो जाता है तो ये खरपतवार उगाते हैं। तो इसलिए हमें बताए हुए समय अनुसार ही प्रयोग करना चाहिए। और दोस्तों, एक बात का और ध्यान रखना चाहिए आपको, जैसे हमने कल गन्ने की बुवाई की थी और आज बारिश हो गई और कल को हमें इसका इस्तेमाल करना है दवाई का, तो हमें इसकी मात्रा कम कर देनी चाहिए। इसकी मात्रा हमें 750 एम एल प्रति एकड़ के हिसाब से लेनी चाहिए, क्योंकि दोस्तों इसमें ज़्यादा नमी हो जाती है और ये दवाई ज़्यादा नमी में ज़्यादा काम करती है और जब हमारी सह फसली होती है तो ये उसको नुकसान पहुंचा सकती है यदि ज़्यादा नमी में हम प्रयोग करते हैं, अर्थात बारिश के बाद या सिंचाई के बाद प्रयोग करते हैं। इस बात का हमें काफ़ी ध्यान रखना है। और यदि उसमें कोई सह फसली नहीं है आपके गन्ने में तो आप एक लीटर बाद में भी इस्तेमाल कर सकते हैं। और दोस्तों, उसके बाद बात करते हैं कि ये दवाई कितने दिन काम करती है। तो दोस्तों, ये दवाई हमारी जो काम करती है ये 50 से 60 दिन तक काम करेगी, अर्थात 50 से 60 दिन, अर्थात दो महीने तक हमारे खेत में खरपतवार उगेंगे ही नहीं और दो महीने तक हमारी फसल उगकर तैयार हो जाएगी, थोड़ी बड़ी-बड़ी हो जाएगी और उसके बाद हम उसकी निराई, गुड़ाई या जुताई कर सकते हैं। फिर जो खरपतवार हैं हमारे गन्ने का कुछ नहीं बिगाड़ पाते हैं और हम निराई द्वारा और गुड़ाई द्वारा इसको निकाल सकते हैं। इस प्रकार आप इस दवाई का प्रयोग करके अपने गन्ने के खेत को विभिन्न प्रकार के खरपतवारों से मुक्त रख सकते हैं और ज़्यादा उत्पादन ले सकते हैं और वो भी कम लागत में। तो दोस्तों, आज के वीडियो में बस इतना ही। अगले वीडियो में किसी नए टॉपिक के साथ फिर मिलते हैं। तब तक के लिए नमस्कार।